हां तो मेरे हीरो क्या हाल चाल मैं उमीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से स्टड़ी आप लोग कर रहे होंगे और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ncrt है न चर्ट क्लास थेंथ मैथ का अध्याय एक और अध्याय एक की अंतरगद जो हमारे पास प्रशना यह द दो आता है उसका हम तीसरा प्रस्ण को हम solve करने वाले हैं तीसरा प्रशन में टोटल कितने प्रशन है तो तीन प्रशन दिये गए हैं और तीनों प्रशन को हम राप्ची के स्टाइल में समझने का पूरा प्रयास करेंगे हैना कहता क्या है कि सीध कीजिए कि निमलिखी संख्या आपर में है तो यह हमें सीध करके बतान यानि उल्टा मानते हैं कि माना एक बटा रूट अंडर दो एक क्या है एक परी में शंख्या है परी में शंख्या है है ना शंख्या है जब परी में संख्या मान लिए तो हम लिख सकते हैं कि इसलिए एक बटा में रूट अंडर दो बराबर क्या लिखेंगे पी बटा में क्य क्यमिक परिमय संधिया इसलिए जहां पर Q के बरावर में क्या होना चाहिए जीरो नहीं होना चाहिए है याना और भी लिख सकते हैं कि P and Q & Q작 by B C F1 यानी P or Q PM को सवाह भाज्य संध्याइ यह सब लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जब इसको solve करेंगे, तो क्या होगा सर, है ना, तो देखो मेरे भाई, root under 2 से P में गुना करेंगे, तो root under 2 P हो जाएंगे, अब रा Q से 1 में गुना करेंगे, तो Q हो जाएंगे, राइट, अब यहां से root under 2 तो root under 2, में संख्या है, तो क्या दोनों आपस में बराबर हो सकता हैं? नहीं, तो यहां पे लिख दो की root under 2, आपरी में है, root under 2 क्या है, आपरी में है, आपरी में है, हैं, एवं, एवं, Q बता पी, जो है, वो परी में है, औरी में है यह मैंने लिख दिया रूट अंडर दो और में Apple में इन一次 क्यू बटा पी बारी मैंने लिख दिया चाली अच्छी बात है अब यहां से हम क्या कर सकते हैं की था कि भाइए एक और में एक परी में क्या दूनों बराबर हो सकते हैं नहीं हम यहाँ पर लिखेंगे कि और परी में और परी में बराबर परी में परी में बराबर हो सकते नहीं असम्भव है असम्भव है तो हांना तो यह होगया तो हम यह लिख दी है ना मानए यह पर सब इछा लिको कल पना किया की मैं यहां पर लिखेंगे लोख काप न की क ले भुवरग क्या की कलपना की यह क्या की अनकी आ की रस lass राइट की गलत है अता हमारी कलपना जो है गलत है गलत है इसलिए गलीखें के सर एक वट्वन वर्टा में रूट एंडर दो एक वट्वन रूट एंडर दो क्या है मेरे भाई तो आपरी में शैंख्या है और परी में शैंख्या है शैंख्या है राइट यह आपने साल्म कर लिया अब यह पहला सोल्ब कर लिया उसी तरीके से दूसरा को भी सॉल्म करेंगे सिंपल यह यह दूसरा है हम कल्पना कर लेंगे यहां पर लिख लेंगे की कल्पना किया की है ना कल्पना किया की सेवें रूट अंडर पांच एक क्या है सेवें रूट अंडर पांच क्या है एक और परी में है अपरी में तो है परी में माल लेंगे की परी में हैं परी में हैं अब परी म है तो हम लिखेंगे क्या इसलिए इसलिए सेवें रूट अंडर पांच बराबर क्या लिखेंगे पी बटा में क्यू हमने लिख दिया है ना जहां है ना जहां अब आप एक पी पी नहीं क्यू बराबर क्यू बराबर जीरो नहीं महाँ चाहिए राइट अब देखो जब इसको सॉल्ब करेंगे तो सिम्पल है रूट अंडर पांच तो रूट इन पांच बराबर साथ गुना में इधर आगा तो बटा में यानि पीबटे में सेवन क्यों हो जाएग kan simple अब यहां पित गरूटी इन पाच एक सिंख्या है और पीवर्टा सेवन क्यों क्या पर इमसंख्या क्या दोनों आपस में बराबर होंगे नहीं होंगे ना लाक्यवपच लिगा तो पे कि भाई परिम्य संख्या यहां से आप के ऊबर छोड रहा हूं आप लोग सॉल गरो ना रूट अंड पाच लिखेंगे चुंकि रूट अपाच एक परिम्य संख्या है आप पी बटा से वन किवेक परिम्य संख्या है और आपर में शंख्या बरावर नहीं हो सकता यह नि लेंगे यह पर्मिय संख्या जब माल लेंगे तो इसके बरावर में क्या लिखेंगे पी बटा क्यू लिखेंगे तो रूट अंडर दो बरावर पी बटा में क्यू पलस कच्छो यह तो इधर आगे माइनस कच्छो लो यह हमारे पास ऑपर में संख्या आपर में संख्या बरा टेक केर लव यू